हमारे YouTube चैनल में आप सभी का स्वागत है। FREEDOM FROM HOSPITAL doctor Darbesh की एक नायाब देन है, जिसके माध्यम से वो चाहते हैं कि लोगों को HOSPITAL जाने की जरूरत ना ही पड़े और वो घर पर ही उस बीमारी से निजात पा लें। अगर आप भी घर बैठे DR DARBESH के बताए नुस्खों से लाभ उठाना चाहते हैं, स्वस्थ और सेहतमंद रहना चाहते हैं, तो इस वीडियो को पूरा देखें। और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और हाँ, हमारे वीडियो को सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएं।
दोस्तों, मैं DR DARBESH आप सभी का स्वागत करता हूं मेरे YouTube channel FREEDOM FROM HOSPITAL में। दोस्तों, हम में से कोई नहीं जाना चाहता कभी भी अस्पताल, ना ही दवाई खाना चाहता है, ना ही वो सर्जरी करवाना चाहता है। मगर हमारी लापरवाही कहिए या फिर हमारे पास वो नॉलेज की कमी कहिए, जिससे हम हमेशा दवाई और अस्पताल के चपेटे में ही रहते हैं। इससे निकालने के लिए मैं तुम्हें कोशिश करता हूं और FREEDOM FROM HOSPITAL जो हमारी चैनल है, इस माध्यम से अलग-अलग वीडियो आप तक पहुंचाता हूं। दोस्तों, आज का जो टॉपिक है वो है हमारे फेफड़े से जुड़ा हुआ। ये CORONA का टाइम है, कोविड का टाइम है। जितना हमारा लंग्स अच्छा रहेगा, जितना हमारा IMMUNITY सिस्टम बढ़िया रहेगा, उतना हम इससे बेहतर फाइट कर सकें, क्योंकि घर में इंसान कितना दिन तक छुप के रह सकता है। इसलिए थोड़ा बहुत जो भी आप बाहर जाते हो अपना पूरा ध्यान रखो, प्रिकॉशन सारा लो। उसके साथ साथ जो घरेलू उपचार कहता हूँ उसको पूरा आप प्रयोग करो तो आपको दोस्तों लाभ होगा। ऐसे हजार प्रयोग दोस्तों मैं अपने किताब में डाल रखा हूँ, उसमें ACUPRESSURE का सारा पॉइंट्स बताया हुआ हूँ। आप उसे भी अपने घर में आज रेफरल बुक इस्तेमाल करें और अपने पेरेंट्स के पास जरूर रखें, जिससे कि ओल्ड एज का पूरा केयर वो किताब से कर सकें, क्योंकि मैं उसमें इक्यावन बड़े-बड़े बीमारी का पूरा वर्णन किया हूं, उसका इलाज भी बताया हूं। दोस्तों, फेफड़े जो होती है दोस्तों, यानी हमारा जो लंग्स होता है, वो शरीर का एक बहुत ही अहम हिस्सा है। फेफड़ों के स्वस्थ रहने का कई तरीका मैंने पहले भी बताया हूं, अभी जो मैं बता रहा हूं ये दोस्तों खास है, जिससे आप आस्थमा, ब्रोंकाइटिस, निमोनिया, टीबी, फेफड़ों का कैंसर आदि को भी दोस्तों प्रिवेंट कर सकते हो। आप एक चीज याद रखो, जितना भी आपको प्रयोग बताता हूं इसके साथ साथ आपको ब्रीदिंग एक्सरसाइज दोस्तों जरूर करनी चाहिए, प्राणायाम आपको जरूर करनी चाहिए। जैसे मैं हमेशा कहता हूं, हाथ की मुट्ठी बंद करते हुए आप गहरी सांसें अंदर लो, तीन सेकंड रोको, फिर हाथ की मुट्ठी खोलते हुए सांस बाहर निकालो। ऐसे आपको दिन में दो सौ, तीन सौ, चार सौ बार करनी चाहिए, जिससे आपका हार्ट और लंग्स मजबूत हो जाएगा, उसका फल आपको बढ़िया मिलेगा, लीवर और आपका किडनी अच्छा काम करेगा, जोड़ों में आपको जो सूजन दर्द वगैरह रहती है वो भी दोस्तों खत्म होगा, सारे शरीर में ऑक्सीजन दोस्तों पहुंच पाएगा।
विटामिन सी से भरपूर आहार दोस्तों जरूर लो। खट्टे फल जैसे संतरा हो गया, नींबू हो गया, टमाटर हो गया, कीवी हो गया, स्ट्रॉबेरी, अंगूर, अनानास, आम आदि में भरपूर मात्रा में दोस्तों विटामिन सी पाया जाता है। और ख़ास करके आप आंवला वगैरह का तो बिल्कुल इस्तेमाल करनी चाहिए। आंवला कच्चा चबा के भी खा सकते हो, उसका दोस्तों रस भी निकाल के पानी मिला के भी ले सकते हो। विटामिन सी से भरपूर आहार का सेवन करने से शरीर में मौजूद विषैला पदार्थ आपका बाहर निकल जाता है। विटामिन सी से भरपूर आहार में एंटीऑक्सीडेंट होता है, जो सांस लेने के बाद ऑक्सीजन को सभी अंगों तक पहुंचाने में दोस्तों मदद करता है। बात को याद रखिएगा। इसके साथ साथ दोस्तों लहसुन का अलग अलग तरीके से आप प्रयोग कर सकते हो। सुबह लहसुन और शहद को चबा के भी दोस्तों खा के एक गिलास डेढ़ गिलास पानी पी सकते हो। इसके साथ साथ दोस्तों आप हर रोज खाना खाने के साथ ब्रेकफास्ट, लंच खास करके इसमें आप दो दो लहसुन चबा के खा सकते हो या फिर चटनी बना के भी दोस्तों ले सकते हो। लहसुन में दोस्तों एंटीऑक्सीडेंट भरपूर मात्रा में पाया जाता है, जो संक्रमण से दोस्तों लड़ने के लिए हमारे शरीर को काफ़ी ताकत देता है, यानी हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ा देता है। कहते हैं कि इससे हड्डियां भी दोस्तों मजबूत होती है और हम बेहतर ज़िंदगी दोस्तों जी सकते हैं। लहसुन को तो गोल्ड का मूल्य दिया जा सकता है कि गोल्ड का भस्म खाना, जो आप एक दो कली लहसुन खाना, वही परिणाम आपको वही मिलता है। तो इसलिए लहसुन का आज से ही दोस्तों सेवन शुरू कर लें अगर आपको सूट करता है तो। इसके साथ साथ दोस्तों लाइकोपेन युक्त आहार का सेवन करें। ऐसा आहार का सेवन करें जो लाइकोपेन युक्त हो, जैसे टमाटर, गाजर, तरबूज, पपीता, शकरकंद और हरी सब्जियां आदि लेनी चाहिए। दोस्तों इस तरीके के आहार में कैरोटीनाइड एंटीऑक्सीडेंट्स होता है, जो आस्थमा से बचाने के लिए काफ़ी सहायक होता है और लंग्स को काफ़ी ताकतवर दोस्तों बनाता है और ख़ास करके फेफड़े के कैंसर को तो दोस्तों ये प्रिवेंट करता है। इसलिए ये सब चीज़ों को ध्यान रख के आप अगर अपना डाइट में थोड़ा सा बदलाव करोगे दोस्तों, आपका लाइफ में काफ़ी सुधार आ जाएगी और लंग्स आपका बढ़िया हो जाएगा। रोज़ाना भीगे हुए मुनक्का का सेवन करने से भी फेफड़ा मजबूत होता है, यानी लंग्स मजबूत होता है और बीमारी से लड़ने की क्षमता दोस्तों बढ़ जाती है। साथ साथ तुलसी के पत्ते का भरपूर इस्तेमाल करें। घर में तुलसी का पौधा काफ़ी सारा लगाएं। इसका फायदा दोस्तों आपके घर के लिए होगा, वहाँ पे जो परिवेश है वो भी बढ़िया हो जाएगा, वहाँ का हवा अच्छा हो जाएगा। उसके साथ साथ आप सात तुलसी का पत्ता, दो काली मिर्च और दो BADI ELAECHI को अच्छे से कूट के पानी में डाल के उबाल लें और उसको छान के दोस्तों एक कप सुबह पी लें, एक कप दोस्तों शाम पी लें। अपने परिवार में भी सबको दें। जिसे डायबिटीज़ नहीं है, अच्छा शहद मिलता है तो, तो भी उसमें मिला के आप ले सकते हो। इससे भी दोस्तों आप अपने आप को मजबूत कर सकते हो, आपकी IMMUNITY सिस्टम बढ़िया हो जाएगा। और आप क्लैपिंग थेरेपी दोस्तों हर रोज सुबह जरूर करो, 10 मिनट क्लैपिंग थेरेपी आपको करनी चाहिए। कई सारा इसमें वीडियो मैंने दोस्तों डाल रखा हूँ क्लैपिंग थेरेपी पे, आप उससे सीख के भी अपना क्लैपिंग थेरेपी प्रैक्टिस कर सकते हो। क्लैपिंग थेरेपी करो, ब्रीदिंग एक्सरसाइज करो। लंग्स का जो पॉइंट नंबर है तीस। ये आप राइट हैंड में इस्तेमाल करिएगा, थोड़ा बहुत लेफ्ट हैंड में भी इस्तेमाल कर सकते हो। मिडिल फिंगर और आपका रिंग फिंगर के बीच का हिस्सा है, ये किताब में इसका लोकेशन मैंने कलरफुल फोटो से बताया हूँ। उसको देख के दिन में चार बार कम से कम पचास पचास के आप इसको प्रेशर दे सकते हो, जिससे आपको काफ़ी लाभ होगा लंग्स में। खास करके लंग्स का पॉइंट जहां दबाते हो, पॉइंट नंबर छत्तीस आपको हार्ट की भी दबानी चाहिए और उसको थोड़ा मजबूती देने के लिए आपको पिट्यूटरी ग्लैंड और आपका थायराइड ग्लैंड का पॉइंट को भी पचास पचास बार आप दबा लो, जिससे कि आपका शरीर मजबूत रहे, ताकतवर रहे, रोग के साथ लड़ने की क्षमता उसके अंदर डेवलप होता रहे, आप एक अच्छा और निरोगी जीवन जियो। यही मेरी कामना है, यही मेरी इच्छा है। इस सपना को साकार करने के लिए FREEDOM FROM HOSPITAL का जो हमने यूट्यूब चैनल चला रहे हैं, इसको सब्सक्राइब करें, शेयर करें यार दोस्त के बीच में, तभी दोस्तों हम इसको सही ढंग से समाज तक पहुंचा पाएंगे और सारे लोग दोस्तों रोग मुक्त रहेंगे बिना दवाई के। इसी बात के साथ दोस्तों इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करता हूं। उम्मीद करता हूं कि आप सबको लाभ होता होगा, आप लोग सारे स्वस्थ रहते होंगे और आगे भी स्वस्थ रहोगे। इसको साधना के तरह एक प्रयोग करो। जय हिंद, जय भारत।
दोस्तों, आप सभी के लिए खुशखबरी है, ना ही आपको अस्पताल जाना पड़ेगा, ना ही सर्जरी के लिए जाना पड़ेगा। अपने घर बैठकर आप बड़े से बड़े बीमारियों का इलाज ACUPRESSURE, होम आयुर्वेदा एवं एक्सरसाइज से आप कर सकेंगे। DR DARBESH जी ने दो साल की कड़ी मेहनत के बाद इक्यावन बीमारियों के साथ 26 घंटे की होम ट्रीटमेंट एवं Training आठ DVDs एवं चौसठ जीबी का पेनड्राइव के माध्यम से online AMAZON पर खरीदने के लिए उपलब्ध है। My HEALTH IN MY HAND English एवं हिंदी किताब इक्यावन तथा एक सौ एक बीमारियों के इलाज के साथ online AMAZON पर उपलब्ध है। दोस्तों, अब आप बिना दवाई के, बिना अस्पताल जाए घर बैठे अपना इलाज खुद करिए। डायरेक्टली किताब, DVDs तथा पेनड्राइव पाने के लिए व्हाट्सएप करें इस नंबर पे double eight two double six seven six three zero three. धन्यवाद।